गुरु की साजी निवाजी प्यारे साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. सबसे पहले सतगुरु माता जी सच्चे पातशाह का शुक्राना करते हैं, जिनकी अपार कृपा से हमारा ये जीवन का सफ़र आनंद में व्यतीत हो रहा है। बंदे जिसने तुझे इंसान बनाया, इसे भूल गया, इसे जान न पाया। धरती पर जब तूने जन्म लिया, दांत नहीं थे तब दूध दिया। मात पिता का बहाना रख के तुझे पाला और जवान किया। सतगुरु कदम कदम पर हमें खाने पीने पहनने को दे रहे हैं। हम हर पल इसका शुक्राना करते हैं। और सबसे जो महत्वपूर्ण काम है, हमें ये ब्रह्म ज्ञान दिया है, ब्रह्म की जानकारी कराई है। सतगुरु का हम जितना भी शुक्राना करें उतना ही कम है। इसने हमें ये निरंकार दिखाकर हमें ये मुक्ति का रास्ता दिखा दिया है। अब हमने सतगुरु की बात को मानते हुए इस रास्ते पर चलते चले जाना है। दासी आप सभी के आशीर्वाद से ये विचार रखने जा रही है। आप जी ये विचार प्रवान करना, अगर कोई गलती हो जाए तो क्षमा करना। ये जो विचार दासी रख रही है ये सब आप जी से ही सीख रही है और इसी तरह सीखने की भावना मन में बनी रहे। आप सभी दासी पर दासी के परिवार पर अपना मेहर भरा हाथ बनाए रखना। इसी तरह दासी सत सत्संग सेवा सिमरन के साथ जुड़ी रहे और ये आनंद लेती रहे। साध संगत जी, एक महात्मा कहने लगे कि ब्लड डोनेट कैंप संपन्न होने के दूसरे दिन संगत में एक महात्मा दास के पास आए और बोले, आपसे अकेले में बात करनी है। संगत के बाद दास ने उनसे बात की। वे कहने लगे, महापुरुषों, ब्लड डोनेट करने के बाद दास के मन में एक संदेह आ गया है, कृपया आप इसका निवारण करें। दास ने पूछा, कैसा संदेह आया है आपके मन में, बताइए। वे महात्मा कहने लगे कहने लगे महात्मा जी, ब्लड डोनेट करने के बाद सभी महात्माओं को जो कार्ड दिए जा रहे थे उनमें किसी को ए, किसी को बी, किसी को ए माइनस बी लिख कर दिया जा रहा था, परंतु दास के कार्ड के ऊपर जीरो लिखा हुआ था। महात्मा जी बताइए, दास को जीरो क्यों दिया गया?
उनकी सादगी और भोलेपन से भरी बात सुनकर दास की आंखें भर आई। मन ही मन दास सोचने लगा कि शायद महात्मा को ब्लड ग्रुप्स की जानकारी नहीं है। फिर सतगुरु बाबा जी की शिक्षाओं का सहारा लेकर दास ने उनको बताया कि महात्मा जी, इंसान के ब्लड को चार भागों में बांटा गया है, चार वर्गों में बांटा गया है, ए बी, ए बी और ओ। महापुरुषों, आपका खून तो सबसे अच्छा है, आपका ब्लड तो किसी के भी काम आ सकता है। जिनका ग्रुप ए होता है वे केवल ए ग्रुप वालों को ही खून दे सकते हैं। जिनका ग्रुप बी होता है वे बी वालों को ही दे सकते हैं। जिनका ग्रुप ए बी होता है वे ए और बी दोनों को दे सकते हैं। परंतु आपका तो ओ ग्रुप है, आप तो ए बी, ए बी और ओ किसी भी ग्रुप को अपना ब्लड डोनेट कर सकते हैं। यह सुनकर वह महात्मा बहुत खुश हुए, धन निरंकार की, और हाथ जोड़कर सतगुरु बाबा जी का शुक्रिया करने लगा। इस घटना के बाद ध्यान आया कि चाहे भगत को ब्लड के ग्रुप्स के बारे में कोई जानकारी नहीं है, लेकिन ईश्वर में, निरंकार में, प्रभु में विश्वास व भक्ति में कोई कमी नहीं है। अपनी भक्ति को मजबूत करने के कारण सतगुरु के श्री मुख से निकले हर वचन पर एक समर्पित शिष्य अपने आप को ढाल लेता है। ऐसी सहजता व भोलेपन से ही सतगुरु को खुश किया जा सकता है, क्योंकि लिखा भी है, भोले भाव मिले रघुराई। भोले भाले भक्तों को ही भगवान मिलते हैं। चतुर चलाकी करके कदे रिझाया जा नहीं सकता, बेड़ी दे विच वट्टे पाके बन्ने लाया जा नहीं सकता। अगर कोई सोचे कि मैं चतुर चालाकी करके इस परमपिता परमात्मा को खुश कर लूँगा, तो ऐसा कभी भी नहीं हो सकता। ये अंतर्यामी, ये घटघटवासी अपने भोले भाले भक्तों पर ही रिझता है। दिल का हो भोला भाला, मन का हो सच्चा, भक्ति उसकी निभती जो बनता है बच्चा। जो बच्चों की तरह भोलेपन में सतगुरु के चरणों में आते हैं, उन्हीं की अंतिम श्वासों तक तोड़ निभ जाती है। हाँ संगत जी कहते हैं, जिस तरह परमात्मा के सारे काम अपने आप चलते हैं, इसी तरह परमात्मा के साकार स्वरूप सतगुरु के सारे काम भी निरंकार की अनंत ऊर्जा से ही संपन्न होते हैं। महात्मा कहते हैं कि गुरु और गुरसिख के बीच किसी एजेंसी की आवश्यकता नहीं है। गुरु गुरसिख पर और गुरसिख गुरु पर बलिहार जाता है। सतगुरु का सत्य मैसेज देने वाले संवाहक को, मैसेंजर्स को गुरसिख तक गुरु का ज्ञान पहुंचाना होता है। इस प्रकार यह संदेश पहुंचाने वाला या प्रचारक ज्ञान के साथ साथ गुरु का प्यार पहुंचाने का भी साधन है। यही गुरु का प्यार और चरण स्पर्श का सुख देने का भी माध्यम बनता है। इस प्रकार गुरसिख गुरु जैसा आदर सत्कार और गुरु का रूप मानकर सेवा करते हैं। प्रभुता पाए कहा मद नाही, परंतु यह आदर मान पाकर अगर स्वयं को आदर पाने का अधिकारी मान लिया गया तभी इससे उत्पन्न अभिमान परेशानी का कारण बन जाता है। मशहूर शायर गालिब कहते हैं, गालिब मशहूर शायर थे, ब्रह्मज्ञानी संत महात्मा नहीं थे, परंतु हैरानी की बात तो यह है कि उन्हें भी एहसास था कि मेरे बिना भी सब काम वैसे ही बिना किसी रुकावट के होते रहेंगे। लेकिन इस संबंध में ब्रह्मज्ञानी भक्तों को भी अक्सर भुलेखा भ्रम लग जाता है। परमात्मा इतनी विशाल धरती के परमात्मा इतनी विशाल धरती को अपनी दूरी पर और फिर सूर्य के चारों ओर इतनी गति से चक्कर काटने की शक्ति दे सकता है, तो और काम क्या यह नहीं कर सकता। मुझे एक फ्रेंड ने फ़ोन करके कहा कि बधाई हो, आज आप सूर्य के चारों तरफ छियासी चक्कर लगा चुके हो। हैरानी के साथ उनसे पूछा, भाई मैं तो धरती के ही चक्कर नहीं लगा सका, आप सूर्य के चक्कर लगाने की बात करते हो, वह भी 86 टाइम्स यानी कि छियासी बार। तो उन्होंने जवाब दिया, आपकी उम्र के इन छियासी सालों में धरती ने सूर्य के छियासी चक्कर लगाए हैं, आप इस दौरान धरती पर ही थे तो आपने भी ये चक्कर लगाए ही हैं, इसमें कोई शक नहीं, इसमें कोई संदेह नहीं। जन्मदिन की मित्र की इस रूप में दी गई बधाई पर मैं बार बार परमात्मा के प्रति नतमस्तक हुआ। मूल बात तो यही है कि समय रहते इंसान जागृत अवस्था में आ जाए और सतगुरु के चरणों में बैठकर वास्तविकता को जान ले। महात्मा इसे ही जागृत होना कहते हैं। संत कहते हैं जागो। इंसान सोचता है कि वह पदार्थ के प्रति, संसार के प्रति जागृत है, लेकिन जागना तो निरंकार के प्रति था। जागना उस महादुख के समापन के प्रति था जिसके बारे में युगों युगों से संतों महापुरुषों ने अलर्ट किया है। माता पिता बंधु सखा अपने नहीं है, यहाँ तक कि ये शरीर भी अपना नहीं है। एक जवानी क्या गई, सौ रोग पैदा हो गए। बुढ़ापा दुख है, बार बार का जन्मना मरना महादुख है। प्रसव के समय माँ को जितना दर्द होता है, इसका हजार गुना दर्द जन्म लेने वाले बच्चे को होता है। फर्क सिर्फ इतना है कि माँ अपना दर्द बता सकती है, बच्चा अपना दर्द बता नहीं सकता। जन्म भी भारी दुख है तो मृत्यु और भी ज़्यादा भयानक दुख है। किसी मकान में आदमी किराए से दस बारह साल रह जाए, मकान मालिक खाली करने को कहे तो वह जवाब देता है, जाओ केस कर दो, हम खाली नहीं कर रहे। शरीर जिसमें साठ सत्तर अस्सी साल तक इंसान रह रहा है, उसके छोड़ते समय भी दुख होता है कि शरीर छोड़कर कहाँ जाऊंगा, परिजनों का क्या होगा, अपने रिश्तेदारों बेटे बेटियों के छूटने का, उनके भविष्य फ्यूचर आदि का दुख अलग। ब्रह्म ज्ञानी ही जन्म मरण से छूट पाता है। ज्ञान से बुढ़ापा भी आसान हो जाता है। जो हमेशा सत्संग करता है, जो हमेशा सत्संग करता है, वह बेड पर पड़ा हुआ भी सत्संग ही करता है। यह आभास होता है कि जो दुख लगा हुआ है वह तो शरीर को लगा है, मुझे कुछ नहीं हुआ। जो हमेशा सत्संग करता है वह बीमारी में, यहाँ तक कि अचेत अवस्था में भी होगा तो भी सत्संग ही कर रहा होगा। सतगुरु की कृपा से तन मन धन के सारे सुखों के बीच इंसान लौकिक परलौकिक आनंद में आनंद में ही विचरण करता है। यही मुक्ति की अवस्था है। साध संगत जी, किस तरह हमें सतगुरु कदम कदम पर समझा रहे हैं कि हमने दुख सुख से ऊपर उठकर हमने भक्ति करनी है, हमने इस शरीर से भी ऊपर उठकर भक्ति करते चले जाना है, इस निरंकार का सहारा लेना है, इसका सिमरन करना है और एकमिक हो जाना है। जैसी भी परिस्थिति आए हमने डुलायमान नहीं होना है। सतगुरु के चरणों से यही आशीर्वाद मांगना है, ये मेरे दातार सच्चे बादशाह, मेरा डोले ना एतबार, बख्शो श्रद्धा भक्ति प्यार, करा मैं संतां दा सत्कार। संगत जी प्यार से कहना Dhan nirankar ji.